कोरोना माहमारी की चलते लगभग दो साल से भारत की साथ अंतराष्टिय उड़ानों पर लगे प्रतिबंद काफी हद तक बाकी थे ऐसे में अब नागरिक उड़ेन महांदी देशाले द्वारा जादी एक आदेश के अनुसार रविवार से भारत ने नियमित अंतराष्टिय उड़ाने फिर से शुरू कर दी हैं दरसल कोरोना की मामले घटने से सभी पहलों की समीशा के बाद सरकार ने अंतराष्टिय यात्री विवान सेवा बहाल करने का फैस्ला लिया है आदेश में कहा गया है कि शेडूल फॉरेंड करियर्स ने अपने अंतराष्टे शेडूल की मंजूरी के लिए आवेदन किया है समर शेडूल 2022 इस साल 27 मार्च से 29 अक्टूबर तक प्रभावी था मौशिस, मलेशिया, थाइलेंड, तुर्की, सयुक्तराज अमेरिका, इराक और अन्य सहित 40 तेशों की कुल साथ विदेशी एरलाइनों को समर शेडूल 2022 के दौरान भारत से और भारत के लिए 1783 फ्रिक्वेंसी संचालित करने की मनजूरी दी गई है इधर कुछ नई एरलाइन्स, इंडिया सलाम एर, एर अरेबिया अबुधाबी, कौांटास और अमेरिकी एरलाइन भारत के साथ एरलाइन संचालन शुरू करने की तयारी में हैं बता दे कि भारत ने 23 मार्च 2020 से कोविड महामारी की कारण सभी तरह की नियमित हवाई उडानों पर प्रतिबंध लगा दिया था बाद में घरिलू उडानों पर से प्रतिबंध हटा दिया गया लेकिन इंटरनेशनल फ्लाइट्स पर ये प्रतिबंध लगे रहे